हेलो व्यूअर्स, हम पढ़ रहे कक्षा-9वी ब्रिज कोर्स इस वर्ष 2024-25 का इंग्लिश सब्जेक्ट का हम कर रहे हैं सबसे पहले, और आज हम इसमें यूनिट 1 करेंगे। तो शुरू करते हैं। तो इसके यूनिट 1 है फैमिली, F A M I L Y, family मतलब परिवार। तो यहाँ पे एक्टिविटी दे रखी है। सबसे पहले एक्टिविटी 1 है answer the following questions orally and take dictation. Answer the following question, नीचे प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ओरली मतलब मौखिक, ठीक है, ओरली मतलब O R A double L Y, orally मतलब मौखिक उत्तर देना है। एंड टेक डिक्टेशन, और वो जो शब्द है आप यहाँ लिखिए भी। तो पहला जो क्वेश्चन है, how many people are there in your family, list them. How many people मतलब कितने लोग हैं, are there in your family, आपकी फैमिली मतलब आपके परिवार में कितने लोग हैं, लिस्ट देम, उनकी लिस्ट बनाइए। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, तो यहाँ पे आप अपनी फैमिली के जो लोग हैं आपके परिवार में जो जो भी है उनके नाम यहाँ लिख सकते हो। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, what does your father mother do. What does your father mother do, आपके पिताजी माताजी क्या करते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, do you have any brothers और सिस्टर्स, क्या आपका कोई ब्रदर्स मतलब भाई, सिस्टर्स मतलब बहन, तो क्या आपका कोई बहन या भाई है। Do your uncle and aunt are grandparents live with you, क्या आपके अंकल और आंटी या आपके ग्रैंड पेरेंट्स मतलब दादा दादी या नाना नानी आपके साथ रहते हैं। तो यहाँ पर आप अपनी फैमिली के लोगों के नाम यहाँ लिख सकते हो। इसके बाद है activity 2, read the following passage. तो यहाँ जो पैसेज दे रखा है इसे पढ़ना है। तो पैसेज है, a family in Karnataka has 180 people. A family एक परिवार, कर्नाटका में एक परिवार में 180 लोग हैं। They need around 1200 rotis every day. उन्हें रोज 1200 रोटियों की आवश्यकता होती है। They use 20 kilogram of wheat flour to make rotis. They use मतलब वे उपयोग करते हैं 20 किलोग्राम, 20 किलोग्राम व्हीट फ्लोर गेहूं का आटा, ठीक है, व्हीट फ्लोर मतलब गेहूं का आटा, टू मेक रोटीज। तो वे 20 किलोग्राम गेहूं का आटा यूज करते हैं रोटी बनाने के लिए। द फैमिली नीड्स रुपए 40,000 फॉर क्लॉथ्स एवरी ईयर।
फैमिली को चालीस हजार रुपए कपड़ों के लिए प्रत्येक वर्ष चाहिए होते हैं। The tailor need a tractor to carry clothes. Tailor को कपड़े लाने के लिए एक ट्रैक्टर की आवश्यकता होती है क्योंकि इतने लोग वहां पर है। अब इसके बाद यहाँ क्वेश्चन दे रखा है फिल इन द ब्लैंक्स। तो यहाँ फिल इन द ब्लैंक्स मतलब रिक्त स्थान हमें भरना है इस पैसेज को देखकर। तो यहाँ पहला जो क्वेश्चन दे रखा है वह है a family in Karnataka has people. तो यहाँ पे हमें पैसेज में से ही देखना है। तो ए फैमिली इन कर्नाटका, कर्नाटका के एक परिवार में पीपुल मतलब लोग। तो यहाँ पहले सेंटेंस से ही यह फिल इन द ब्लैंक्स है a family in Karnataka has 180 people. तो यहाँ पे a family in Karnataka has 180 people, तो वह यहाँ पर हम लिख देंगे 180 पीपुल। दूसरा है they need rotis every day. तो हम यहाँ पे देख लेंगे they need around 1200 rotis every day. तो यहाँ पर आएगा फिल इन द ब्लैंक्स में 1200। तो हम यहाँ लिख देंगे 1200 रोटीज एवरी डे। इसके बाद तीसरा जो क्वेश्चन है they use 20 kilogram of to make rotis. तो यहाँ पे आएगा they use 20 kilogram of wheat flour. ठीक है, तो हम यहाँ लिख देंगे wheat flour, W H E A T wheat F L O U R, wheat flour मतलब गेहूं का आटा। तो they use 20 kilogram of wheat flour to make rotis. इसके बाद फोर्थ है द फैमिली नीड्स फोर क्लोथ्स। तो यहाँ लिखा है द फैमिली नीड्स रुपए फोर्टी थाउजेंड फॉर क्लोथ्स। तो हम यहाँ पे वैसा ही लिख देंगे नीड्स रुपए फोर्टी थाउजेंड फॉर क्लोथ्स। इसके बाद फिफ्थ है the tailor need to carry clothes. तो the tailor need a tractor, the tailor need a tractor, T R A C T O R, the tailor need a tractor to carry clothes. तो इस प्रकार से फिल इन द ब्लैंक्स आएंगे। इसके बाद है activity 3, complete the sentences about your own family. तो योर ओन मतलब आपकी खुद की, ठीक है, स्वयं की फैमिली के ऊपर यह सेंटेंस कंप्लीट करना है। कंप्लीट द सेंटेंस, ये सेंटेंस कंप्लीट करना है क्योंकि यहाँ पे, अ, जो है रिक्त स्थान दे रखे हैं तो आपको पूरे करने अपनी फैमिली के आधार पे। तो इसमें फर्स्ट है there are people in my family. तो हम यहाँ लिख देंगे देयर आर फोर।
ठीक है, आप अपने अनुसार लिख सकते हो, आपके फैमिली में जितने भी लोग हैं वो यहाँ लिखने हैं। फोर फाइव सिक्स सेवन आप लिख सकते हो। उसके बाद है my father is a farmer, F A R M E R. तो मेरे पिताजी एक फार्मर मतलब किसान है। आप अपने अनुसार यहाँ लिख सकते हो, आपके पिताजी जो भी काम करते हैं, जैसे टीचर, डॉक्टर, पोस्टमैन। इसके बाद है my mother is a farmer मतलब किसान। इसके बाद है we eat for food, we eat wheat, हम यहाँ लिख देते हैं वीट मतलब गेहूं। For food my grandparents live in village, V I double L A G E village मतलब गांव। माय ग्रैंड पेरेंट्स मतलब मेरे दादा दादी गांव में रहते हैं। तो इस प्रकार से यह फिल इन द ब्लैंक्स हो जाएगा। इसके बाद एक्टिविटी फोर है रीड द फॉलोइंग पोयम। ये जो पोयम दे रखी है इसे पढ़ना है। रीड द फॉलोइंग पोयम, इसका अर्थ है कि नीचे लिखी पोयम पढ़िए। तो पोयम है a family is a place full of laughter and tears. एक परिवार ऐसा स्थान है जो पूरी तरह से खुशियों से और आंसुओं से भरा हुआ है। A family is a place full of love and memories. एक परिवार ऐसा स्थान है जो पूरी तरह से प्यार से और यादों से भरा है। तो यह पोयम दे रखी थी। अब इसके नीचे दे रखा फिल इन द ब्लैंक्स मतलब रिक्त स्थान भरिए। इसमें पहला है a family is full of and tears, तो हम यहीं से देख के भर सकते हैं full of laughter and tears, तो हम लॉफ्टर यहाँ लिख देंगे L A U G H T E R. ठीक है, यहीं से देखकर हमने यहाँ लिख दिया लॉफ्टर एंड टीयर्स पोयम में से। दूसरा है a family is full of love and, तो यहाँ लिखा full of love and memories, तो यहाँ आ जाएगा memories, M E M O R I E S memories. ठीक है, इसके बाद जो अगली एक्टिविटी फाइव है match the words for emotions with the correct pictures. तो जो शब्द दे रखे हैं उनको उसके करेक्ट पिक्चर से, सही जो चित्र है उससे जोड़ना है इमोशन के आधार पे। जैसे यहाँ हैप्पी दे रखा है, H A double P Y, happy मतलब खुश, तो हमें हैप्पी वाले जो पिक्चर दे रखा है उससे जोड़ना है। तो देखो यहाँ जो पिक्चर दे रखा है ये फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ वाला। ठीक है, तो इसमें हैप्पी वाला कौन सा है, तो हैप्पी वाला ये वाला है, तो हम हैप्पी को इससे जोड़ देंगे, तो हैप्पी को यहाँ से जोड़ देंगे हम। इसके बाद है सैड, तो इसमें सैड है ये वाला, तो हम इसको सैड से जोड़ देंगे। इसके बाद है एंग्री, एंग्री मतलब गुस्सा, तो एंग्री वाला जो पिक्चर है वो ये वाला है, तो एंग्री को इससे जोड़ देंगे। इसके बाद स्कैर्ड, स्केयर्ड मतलब डरा हुआ, तो स्केयर्ड हम इससे जोड़ देंगे, डरा हुआ जो चित्र है, ठीक है, इससे। और सरप्राइज्ड, तो सरप्राइज्ड को इससे जोड़ देंगे। तो बहुत ही आसान है यह। इसके बाद एक्टिविटी सिक्स है, रीड द फॉलोइंग स्टोरी, नीचे दी हुई कहानी पढ़िए। तो यहाँ दे रखा है, a jackal family lived in a forest. Jackal मतलब सियार, तो एक सियार का परिवार फॉरेस्ट मतलब जंगल में रहता था। वन डे मतलब एक दिन, a lion came near their den, एक लॉयन मतलब शेर उनकी गुफा के पास आया। The father jackal saw the lion, father जो सियार में जो पिता था, पिता जो सियार था उसने शेर को देखा। He said in a loud voice, वह जोर से चिल्लाया, why are our children crying, हमारे बच्चे क्यों रो रहे हैं। The mother jackal replied, mother जो जेकल सियार में जो माँ थी उसने जवाब दिया, ओ dear our children want to eat a lion. तो उनकी जो माँ थी वह चिल्लाई कि हमारे बच्चे एक शेर को खाना चाहते हैं। द लॉयन हियर्ड दिस, शेर ने यह सुना। He got scared and ran away, वह डर गया और भाग गया। तो यह इस प्रकार से जो सियार था उसने अपने बच्चों को और अपने आप को बचा लिया था शेर से। इसके बाद यहाँ पे दे रखा है answer the following question in a word or a sentence each. तो जो नीचे प्रश्न दे रखे हैं उनके उत्तर हमें एक शब्द या वाक्य में देने हैं। तो इसमें पहला क्वेश्चन है, where did the jackal family live, jackal family कहाँ रहती थी। तो यहाँ पे इसका उत्तर पहली लाइन में था, a jackal family lived in a forest. तो यहाँ हम लिख देंगे the jackal family lived in a forest. ठीक है, तो इस, यह इस प्रकार से इसका उत्तर हो गया है। इसके बाद अगला है what came near their den, what came near their den. तो one day lion came near their den, ये इसका उत्तर आएगा a lion came near their den. इसके बाद अगला क्वेश्चन है what did the father jackal say? Father jackal ने क्या कहा? तो इसका आंसर भी यहीं पे हमें मिल जाएगा। The father jackal saw the lion, he said in a loud voice, क्या कहा था उसने? Why are our children crying? तो यही हम लिखेंगे what did the father jackal say. तो फादर जेकल ने कहा था why are our children crying. ठीक है, इसके बाद है what did the mother jackal reply. Mother jackal ने क्या जवाब दिया? तो यहाँ पे इसका उत्तर है the mother jackal replied oh dear our children want to eat a lion. तो मदर जेकल ने रिप्लाइड करा था our children want to eat a lion. इसके बाद अगला है what did the lion do. Lion ने क्या करा? तो इसका उत्तर हम लिखेंगे he got scared and ran away. वह डर गया और भाग गया। तो इस प्रकार से इनके आंसर होंगे। अब एक्टिविटी सेवन दे रखी है, use capital letters and full stops in this sentence correctly. हमें कैपिटल मतलब बड़े अक्षर का और फुल स्टॉप का यूज करना है सेंटेंस में। तो जब भी कोई सेंटेंस शुरू होता तो उसका जो पहला वर्ड है, उसका जो पहला लेटर है वो कैपिटल में होना चाहिए और सेंटेंस के आखिरी में फुल स्टॉप लगता है। तो यहाँ जैसे सेंटेंस दे रखा है a jackal family lived in a forest, तो हम इसको लिखेंगे ए, यहाँ पे ए कैपिटल आना था, J A C K A L jackal family lived in a forest और यहाँ जाएगा फुल स्टॉप। इसके बाद है one day a lion came near their den. तो हम यहाँ लिखेंगे वन का ओ कैपिटल आ जाएगा, one day a lion came near their den और फुल स्टॉप। इसके बाद है फादर जेकल स्पोक लाउडली, तो इसको हम यहाँ पे एफ कैपिटल लिखेंगे, F A T H E R father, J A C K A L jackal spoke loudly और फुल स्टॉप। इसके बाद है मदर जेकल रिप्लाइड, तो मदर में एम कैपिटल लिखेंगे, M O T H E R mother jackal replied full stop. इसके बाद है द लॉयन रैन अवे, तो यहाँ पे भी द लॉयन में टी कैपिटल आना चाहिए था, तो यहाँ पे होगा T H E the lion ran away और यहाँ लगेगा फुल स्टॉप। तो इस प्रकार से हमने सेंटेंस कंप्लीट कर दिए हैं। इसके बाद एक्टिविटी 8 दे रखी है, do you know any stories about animal, क्या आप जानवरों की कोई कहानी और कोई और कहानी जानते हो? Work in pairs, narrate the story to the rest of your class. तो पेरेट मतलब जोड़े में आपको काम करना है और आपको कहानी अपनी क्लास में सुनाना है। तो यहाँ पे जो फैमिली हमने यूनिट 1 पढ़ ली है उसके यहाँ वर्ड दे रखे और उनके हिंदी में अर्थ भी दे रखे हैं, तो ये आपको पढ़ लेना चाहिए जिससे कि आपकी यूनिट कंप्लीट हो जाएगी। और ये वर्ड आपको याद भी होना चाहिए, इनके अर्थ भी आपको पता होना चाहिए ताकि आगे जब भी ये शब्द कहीं पर आए तो आप इनके अर्थ अच्छे से समझ लो। तो शुरू करते हैं। यहाँ पे दे रखा है फैमिली परिवार, आंसर मतलब उत्तर, any A N Y any मतलब कोई भी या कोई होता है, अंकल का अर्थ चाचा या मामा दोनों होता है। इंग्लिश में जो अंकल है उसको चाचा के लिए भी शब्द यूज कर सकते हो और मामा के लिए भी अंकल ही यूज होता है। उसके बाद है आंटी, यह भी चाची और मामी दोनों के लिए यूज होता है। उसके बाद है ग्रैंड पेरेंट्स, तो ग्रैंड पेरेंट्स भी दादा दादी या नाना नानी दोनों सभी के लिए ग्रैंड पेरेंट्स शब्द ही यूज होता है। इसके बाद है विथ मतलब के साथ, people P E O P L E people मतलब लोग, N double E D need मतलब आवश्यकता, around A R O U N D around मतलब लगभग, यूज मतलब उपयोग, वीट गेहूं, फ्लोर आटा। तो यहाँ वर्ड आया था वीट फ्लोर मतलब गेहूं का आटा। इसके बाद है मेक बनाना, क्लोथ्स मतलब कपड़े, फॉर मतलब लिए या वास्ते, यह, अ, सेंटेंस में फॉर शब्द यूज होता है। इसके बाद है ईयर मतलब वर्ष, टेलर दर्जी, ट्रैक्टर ट्रैक्टर ही बोलते हैं हम उसको, कैरी मतलब ले जाना, कंप्लीट पूरा करना। इसके बाद है O W N own मतलब स्वतः या स्वयं होता है। Eat E A T eat मतलब भोजन करना या खाना। प्लेस स्थान, फुल मतलब पूरा या संपूर्ण, लॉफ्टर मतलब खुशी या प्रसन्नता। इसके बाद है टीयर्स मतलब आंसू, दुख या उदासी, लव मतलब प्यार या प्रेम, मेमोरीज यादें, हैप्पी खुश, सैड उदास, एंग्री गुस्से में, स्केयर्ड डरा हुआ, सरप्राइज्ड आश्चर्यचकित, फॉरेस्ट मतलब जंगल, लॉयन शेर, नियर मतलब समीप, डी ई एन डेन मतलब गुफा, L O U D loud मतलब तेज, वॉइस मतलब आवाज, अवर हमारे, चिल्ड्रन बच्चे। इसके बाद है crying, C R Y I N G crying मतलब रो रहे हैं, रिप्लाइड मतलब जवाब देना, डियर मतलब प्रिय, वॉन्ट मतलब चाहना या इच्छा, और हियर्ड मतलब सुना। तो इस प्रकार से इस यूनिट वन के सारे जो नए वर्ड्स थे। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए, कक्षा नौवीं की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।